मानिये स्वास्यमंत्री जी ने कल दिल्ली के लेफ्टिन गवर्न साहब, दिल्ली के स्वास्यमंत्री और दिल्ली में स्थिट सभी हॉस्पिटल्स के सुपरिंड के साथ एक वीडियो कॉंफरेंस के जरिये बाचीत की जिसमें उन्होंने हॉस्पिटल से क्रिटिकल नौन कोव बनाए दखना चाहिए इसी तरीके से इंडियन रेट क्रॉस सोसाइटी की मदद से किये जाने वाले मुबाइल ब्लड कलेक्शन सर्विसेज का भी उप्योग करना चाहिए अब तक का डिटेल डेटा गर हम देखें तो देश में 1992 लोग क्योर हो चुके हैं जिसके द्वार 291 एडिशनल पॉजिटिव केसेज आये हैं विश्टेक्स आर कंफर्म केसेज तू 14,378 केसेज लास्ट 24 आर्स में 43 न्यू डेस्स भी रिपोर्ट हुई हैं तेकिंग आर्ट टोटल डेट टोल टू 480 डेस्स आज मैं आप लोग की दृष्टी में लाना चाहूंगा कि स्ट स्टेट लेवल पर डिस्टिक लेवल पर किये हुए कारियों के द्वारा हमें अच्छे रिजर्ट भी काफी हद तक मिलने लगे हैं जिसके तहट 23 राजियों में 47 जिलों में हमने एक पॉजिटिव ट्रेंड नोट किया है जिसमें की इससे पहले मैंने बताया कि माहे इन प 45 अधर डिस्टिक से जहां पर भी पिछले 54 दिनों से कोई भी नए केस रिपोर्ट नहीं हुआ है इससे पहले जिन जिलों के बारे में मैंने आपको बताया था उन जिलों के अलावा 22 नए डिस्टिक्स 12 स्टेट cartridge में ऐसे आए हैं जहां पर कि पिछले दिनों कोई केस में तोबल इन्मनिपुर चित्र दुर्गा करनाटका में होशियारपुर पंजाब में रोतक और चर्खी दादरी हर्याना में लोहिद अरुनाचल प्रदेश में भर्दक पुरी उडिशा में करीमगन गोला घट कामरूप रूरल नालबारी और साउध सलमारा असाम से जलपा अगर इसी तरीके से जिला इस्थाई पर कंटेन्मेंट स्ट्रेजी दो लॉकडाउन पर हम काम करते रहें तो हमें लगता है कि हमें इसी तरह के पॉजिटिव रिजर्ट्स आते रहेंगे इससे लिंग्डी फैक्ट है कि तीन ऐसे जिले जिसमें पहले 14 दिन तक केस नहीं यह पॉइंट में आप लोगी दिश्टि में इसलिए लाना चाहता हूं कि यह एक लड़ाई है यह बैटल है जिसमें हमें डे टूडे कंटिनूड विजिल पे रहना पड़ेगा तब हम इस लड़ाई से जी सकते हैं डेट का जो डिटेल्स आये थी अगर मुसको अनलाईज करें तो हमने देखा है कि हमारे देश में मौटालिटी करीब 3.3% पाई गई है जिसमें अगर एजवाई अनलसिस करें तो पाते हैं कि 0 to 45 एर्स एज ग्रूप में 14.4% परसेंट ओपीपल वहाँ पर डेट नोट की गई है 45 to 60% में 10.3% 60 to 75 में 33.1% और 75 एर्स एंड अबव में 42.2% तो यानि कि हम देखते हैं कि 75.3% केसिस जो हैं वह साथ प्लस उम्र के लोग में डेट नोट की गई है इसी तरीके से को मौर्बिट कंडिशन के बेसिस पर अनलाईज करें तो हम देखते हैं कि 83% केसिस में को मौर्बिटीटीज भी पाई गई हैं यह मैं आप लोग की दृष्टी में इसलिए लाना चाहता हूँ क्योंकि इससे पता लगता है कि elderly people और people with comorbidities where high risk cases में आते हैं आज lockdown और social distancing के बारे में जब हम बात करते हैं तो हर आदमी को social distancing को follow करना है क्योंकि उसके घर में अगर 14,378 positive cases जो आए हैं उसमें से 4,291 लगबग 29.8% cases निजामुदीन मरकस cluster से single source से संबंदित पाए गए हैं जिससे 23 states और union territory से इससे related cases पाए गए मुख्यता, तमिलनाडू, देली, तेलंगाना, उतर प्रदेश और आंध प्रदेश जैसी high disease burden states में जो की top 10 states in terms of case loads हैं वहाँ पर इस particular incident से related cases पाए गए हैं तमिलनाडू में 84% cases, डेली में 63% cases, तेलंगाना में 79% cases, यूपी में 59% cases और आंध प्रदेश में 61% cases इस event से link note किये गए हैं इसके साथ ही मैं आप लोगी दृष्टी में लाना चाहूंगा कि कुछ कम cases report होने वाले राजियों में इस event से related cases ने contribute किया, जैसे कि अरनाचल प्रदेश में जो एक मामला आया है वह इस event से related है, असाम में 35 cases में से 32 cases यानि की 91% cases, अंडमान निको बार में 12 में से 10 cases यानि की 83% cases का सेम link पाया गया, इस event को मैं आप लोगी दिश्टी में इसलिए लाना चाहता हूं कि सरकार की सलह कि अनुसार lockdown और social distancing अगर कोई एक भी व्यक्ति पालन नहीं करता है, उसके पालन ना करने से देश के लिए consequences होते हैं, हमें सब को मिलकर यह ensure करना है, हमें सब को मिलकर यह प्रत्न करना है, कि हम social distancing से संबंदित दिशा निर्देशों का पालन करें, disease manage करने के लिए lockdown से do's and don'ts को follow करें, इसके साथ ही testing methodology के careful review करने के बाद, ICMR ने National Task Force की advice के तहट एक नया दिशा निर्देश जारी किया है, जिसको मैं आप लोग की दिश्टी में लाना चाहूंगा, इसके द्वारा उन्होंने बताया है, कि मुखे तह जैसे आप लोग इस presentation के थू देख सकते है कि real-time PCR test is actually the gold standard frontline test for COVID-19, यह point इसलिए मैं बताना जरूरी समझता हूँ कि हम सब को difference पता होना चाहिए कि real-time PCR test versus antibody test के क्या-क्या role और क्या-क्या limitations है, तो इसमें मैं बताना चाहूंगा कि real-time PCR test को ही हम confirmation test के रूप में मानते हैं, जो rapid antibody test है, वह इस test को replace नहीं करता, और rapid antibody test का purpose है कि वो prevalence of disease in a particular area के बारे में दर्शाता है, और इसकी utility जैसे कि इससे पहले भी अवगत किया गया है कि antibodies बनने में करीब minimum 7 दिन लग सकते हैं body में, तो इसकी utility अगर कोई आदमी infected है, तो 7 दिन के बाद ही उसके symptoms आ सकते हैं, तो उसके बाद ही इसकी कोई हमें clarity या कोई output मि पर पर confirmative test रूप में ना होते वे epidemiological studies और surveillance purposes के लिए किया जाता है, इस rapid antibody test को भी जब किया जाए, तो proper medical supervision के तहट किया जाए, और साथ ही हमने ये बताया कि इस rapid antibody test को hot spot में यूज करना है, इन case किसी district, किसी state में अगर कोई area hot spot के रूप में declare भी नहीं हुआ है, तो हम लोग उने advice दी है कि वहाँ पर भी rapid diagnostic test या तो hot spot को इमर्ज हो रहा है, उसके analysis के लिए यूज किया जाए, या as a surveillance tool यूज किया जाए, epidemiological purposes के लिए, ताकि identify किया जाए, उन एरे में जहाँ केसे नहीं आये हैं, इसके साथ ही एक बहुत मुख्य issue यह है, कि rapid diagnostic test वो surveillance purpose से और epidemiological purpose से जो data हमारे सामने प्रस्तूत करता है, उसके तहर अगर हमारे को कोई positive case मिले, तो उससे related हमें contact tracing और follow up के लिए जरूरी है, कि वह test के detail भी online पद्दिती से state level पर, district level पर और साथ ही national level पर हैं, कि जो भी rapid diagnostic test करें, वह भी covid19cc.nic.in oblique ICMR इस portal पर अपने आपको register करके, उसके बाद ही इन test का इस्तेमाल करें, ताकि इसके द्वारा मिली हुई information को हम इस्तेमाल कर सकें, साथ ही देश की testing strategy में आप लोगी दिश्टी में लाना चाहूंगा, इसमें जो बताया गया है कि चाहे वो PCR test हो, चाहे वो point of care rapid diagnostic test हो, इनको किस-किस लोगों के उपर करना है, इसमें मुख्यत है, symptomatic individuals जिनकी कोई travel history हो, asymptomatic contacts जो कोई lab confirm case के symptomatic contacts हो, उनका test होना चाहिए, इसी तरह कोई healthcare worker जो symptomatic हो, उसका test होना चाहिए, साथ ही कोई severe acute respiratory illness से, अगर कोई patient हो जो किसी facility में जात है, उसको अगर कोई fever, cough या shortness of breath हो, उसकी testing होनी चाहिए, और asymptomatic, यानि कि जिसके कोई symptom नहीं है, उसका तब test करना चाहिए, जबकि या तो किसी high risk confirmed case का direct contact हो, और उसकी भी testing तब करनी चाहिए, पांचवे दिन और चौदवे दिन, जब वो contact में आया हो, ताकि उसके basis पे हम clarity ले सकें कि अगर कोई confirmatory test है नहीं है, इसके साथ ही अगर एक algorithm के रूप में हम देखें कि additional अगर कोई hot spot area में हम कोई testing करते हैं, तो हमारा प्रित नहीं होगा कि hot spot area में भी जो किसी के अगर fever cold और cough के symptoms हो, तो अगर साथ दिन से पहले अगर उस आदम्यों का ऐसे symptom हो, तो हम RT-PCR test के द्वारा उसको identify करें, अगर positive है तो उसे confirm case मान कर action plan के तहत कारिये करें, negative है तो भी उसे susceptible मान के हम उसको monitor करें, इसी के साथ ही अगर कोई case जिसको ये symptom है fever, cough और cold के, तो अगर उसको 7 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं इन symptoms के साथ, तब हम उस case में rapid antibody test का इस्तमाल कर सकते हैं, और अगर वो positive आए तो उसको quarantine रखें, और साथ में उससे related contact tracing का कारें शुरू करें, इसके साथ ही अगर वो negative आए तो क्यूंकि इससे 100% का information उस time तक नहीं मिला, तो वो इसको 14 दिन, यानि की 7 प्लस 7 उस दिनों तक monitor करें, और अगर कोई clinical suspicion हो, clinician के level पर analysis करके ज आथ ही, जैसे हमने कल डिसकस किया था, आज जो भी हमारे result आ रहे हैं, उनके पीछे मुखेत है, फी लेवल पर जो हमारे COVID के जो योदा है, COVID के जो concerned employees हैं, जो मिलके काम कर रहे हैं, उसी का result हम लोग देख पा रहे हैं, इससे पहले हम लोग ने आगरा और दिली और एंस के से continued effort करते हुए, जो हमारी cluster containment strategies हैं, उनको इस्तमाल करते हुए कैसे अच्छे result हमें दिखाई दे रहे हैं, उसके तहज अगर आप देखें, तो इस जिले में 168 total positive cases आये, जिसमें से 113 case, 113 case already cured हो चुके हैं, और सबसे positive बात है, clinical management पर focus करते हुए जिले में एक भी death report नही हुई है, आज 55 active cases हैं जिनको भी properly clinically monitor किया जा रहा है, साथ ही अगर आप देखें, in terms of इसके क्या challenges से जिले किये, तो वहाँ पर abroad population around 15.38% थी, third case जो इंडिया में report हुआ, उसकी चाइना से travel history थी, उसको जिले में contain किया गया, monitor किया गया, second wave जब 16 March से West Asia से जो इस जिले के रह रहने वाले लोग लोटे, तो उसकी वैसे sudden spurt in cases वहाँ पर note किया गया, काफी challenges थे, challenges के रूप में देखें, तो एक border district था, state capital से दूर था, geographically distant था major town से, साथ में इतने सारे लोग en masse जब लोटे, विदेशों से, जो expatriate, तो वो किसी-किसी airport पर आये, किसी airport से different methodology से, travel करके, rail से, road से, वो जिले में पहुचे, तो उससे संबंदित contact racing उन सब cases में एक बहुत बड़ा challenge भी था, इसके साथ ही, अगर हम देखें कि क्या strategic approach जिले ने ली, तो सबसे पहले state government की तरफ से, एक senior officer को, वहाँ पर special officer के रूप में अपॉंट किया गया, ताकि वो जिले administration के साथ, जिले के जितने भी विबिन आंगे हैं, उनको coordinate करके उनके साथ काम कर सके, उन्होंने lab के उपर focus किया, उन्होंने hospital बनाने पर focus किया, और उसके रूप में देखें, तो जैसे कि हमारा cluster containment strategy है, तो उन्होंने उससे संबंद incident commanders बनाए, home quarantine किया उन लोग को, जिनकी travel history थी, साथ ही एक social distancing के उपर एक IEC campaign jailer में launch की गई, जिसको break the chain नाम दिया गया, सारे जितने भी हमारे cluster के red color में, जो हमने containment zone बनाई उनको identify किया गया, drone का इस्तेमाल किया गया technology के रूप में, साथ drone को apply करके surveillance के लिए उसकिया गया, और जितने भी home quarantine के cases थे, उनको geospatial methodology की तरह से track कर किया गया, ताकि लोग home quarantine को follow कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, इन समचीदों को करते हुए, essential commodities की कि किसी भी तरह से कमी न हो, उसके उपर विजिला लेवल पर focus किया गया, इसके साथ ही अगर आप देखें, तो जितने हमारे positive cases आए, उससे संबंद 17,373 जो primary और secondary contact उनको trace किया उनको quarantine किया गया, daily samples पर focus किया गया, testing lab स्टार्ट की गई, covid care center बनाए गये जिसमें 709 bet थे और साथ ही जितने भी primary, secondary और high risk contact थे उनको isolation centers में ले जाकर उनको properly monitor किया गया, एक hospital को, 200 bet के hospital को, वहाँ पर हमने operationalize किया चार दिन के अंदर और एक ICU facility भी बनाई, और साथ में household survey के लिए जो हमारे frontline health workers हैं, आशाद हैं और health inspectors हैं, उनके द्वारा house to house survey किया गया, एक care for cancer goal initiative के नाम पर, social welfare related activities, उसमें कोई दिक्कत ना हो, उसके ओपर भी कारे किया गया, free food kits provide की गई, poor और migrant workers को, black marketing, holding और price rise को monitor किया गया, साथ में shelter home और community kitchens के द्वारा, वहाँ पर ensure किया ग अना ना करना पड़े, इसके साथ ही health check-up किया गया, जितने भी migrant और destitute से alternate day, ताकि उनकी health को भी monitor किया जा सके, जो major effort रहा, वह यह है रहा कि जो भी primary, secondary contacts हैं, या high risk cases हैं, जैसे कि 60 year, 60 साल and above, उनको straight away quarantine करके isolation centers में ले जाया गया, ताकि उनको effective monitor किया जा सके, 100% household survey किये गया ताकि sometimes monitor किये जा सके, essential community एक बहुत major intervention रहा, और साथ में effective awareness campaign, जो भी कारे किया गया, वह community को मिला कर, community को जोड कर किया गया, और मैं आप लोगो को आखिर में ही बताना चाहूँगा, कि we really got to know, we got very positive results कि जब लोग treatment के बाद, cure होने के बाद वो अपने घर लोटे, मैं आप ल लोगों को मिलके काम करना है, सब लोगों को support करना है, यह समझ सरकार, संपून समाच, सब लोगों को मिलके करने वाला एक उद्यम है, जिसमें हमें कोई भी आदमी, किसी का भी ऐसा नहों कि हमें support न मिले, हमें सब का support मिले, और हम इस battle में जीत के, इस देश की तरफ से एक success दुनिया के सामने रखें, धन्यवाद, धन्यवाद,